हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और अपडेट लेकर के हम आपके पास आ चुके हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे सिस्टर, आपको इस वीडियो के माध्यम से ANM 8853 के अंतर्गत अगर आपने यहाँ पर ज्वाइनिंग कर लिए हो या फिर ज्वाइनिंग करने वाले हो तो आपके लिए ज़रूरी सूचना है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। आप लोग ट्रांसफ़र के बारे में पूछ रहे थे कि ट्रांसफ़र कैसे होता है, ट्रांसफ़र करने के क्या रूल होते हैं। हम आपको बताए थे पिछले वीडियो के माध्यम से कि ट्रांसफ़र कैसे किया जाता है, ट्रांसफ़र करने के लिए कितना दिन वेट करना होगा, क्या रूल होते हैं, कहाँ पर नोटिफिकेशन दिया जाता है, कहाँ लेटर दिए जाते हैं, पूरी जानकारी दिए थे। साथ ही दोस्तों हम आपको ये भी बताए थे कि आप अपने जिला ट्रांसफ़र ले सकते हो। एक विषम परिस्थिति होता है, एक विशेष परिस्थिति लगा करके आप लोग भी ट्रांसफ़र करवा सकते हो। चलिए, हमने जो बोला था उसी का प्रूफ हम आपको दिखा देते हैं कि अब आपको लगेगा कि नहीं सर जी सही में बताते रहते हैं या गलत बताते हैं। तो मैं आपका भाई चंदन हूं और आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हो तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए विशेष परिस्थिति के माध्यम से कैसे ट्रांसफ़र करेंगे उस नोटिफिकेशन को हम आपके सामने दिखा देते हैं। तो मेरे प्यारे सिस्टर, हम आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिस पर और इस नोटिफिकेशन का आप लोग देख सकते हो, बिहार राज्य स्वास्थ्य समिति की तरफ से, बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। अब ये नोटिफिकेशन बिहार स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जारी किया गया है और हम आपको डेट भी दिखा देते हैं कि किस डेट में ये नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन को आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि ये 25 अक्टूबर 2022 के डेट में ही जारी कर दिया गया है, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में अपडेट किया गया है, तो हम आपको आज के डेट में इस नोटिफिकेशन को दिखा देते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें क्या लिखा हुआ है और कैसे ट्रांसफ़र होना है पूरे डिटेल्स आप लोग देख लीजिएगा और आप लोग भी इस तरह से ट्रांसफ़र ले सकते हो। यहाँ पर आप लोग गौर से देखेंगे, नाम है पुष्पलता कुमारी, ANM है, आप लोग देख लिया नाम पुष्पलता कुमारी और ना, पोस्ट का नाम ANM देख लिए। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिंघिया समस्तीपुर अंतर्गत स्वास्थ्य उपकेंद्र रामपुर बहोर समस्तीपुर को सिविल सर्जन समस्तीपुर द्वारा अग्रसित आवेदन एवं सास ससुर गंभीर बीमारी से ग्रसित होने के कारण उनकी देखभाल हेतु विशेष परिस्थिति में सिविल सर्जन खगड़िया के निपटारे पर स्थानांतरित किया जाता है। पुष्पलता कुमारी का स्थानांतरण उनके अभ्यावेदन के आलोक में किया गया है, अतएव उन्हें स्थानांतरण यात्रा भत्ता अनुमान्य नहीं होगा। यानी कि मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें क्या क्या लिखा हुआ है मेन पॉइंट आपको दिखा देते हैं। नाम आपने यहाँ पर देख लिया, पोस्ट ANM आपने ये भी देख लिया और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सिंघिया समस्तीपुर के अंतर्गत इतने पोस्टेड थे, ये भी आपने देख लिए। साथ ही दोस्तों यहाँ पर समस्तीपुर के जो सिविल सर्जन सर है उनके द्वारा अग्रसर किया गया, यानी कि उन्होंने इनको ट्रांसफ़र किया और ट्रांसफ़र करने का विशेष परिस्थिति है। यहाँ पर देखिए विशेष परिस्थिति, विशेष परिस्थिति में सिविल सर्जन खगड़िया के निपटारे में, यानी दोस्तों ये पहले समस्तीपुर में थे, यहाँ पर देखिएगा ये पहले समस्तीपुर में थे और इनका सास ससुर गंभीर बीमारियों से ग्रसित है, और इस विशेष परिस्थिति को देखते हुए खगड़िया में इन्हें पोस्टेड कर दिया गया और ये खगड़िया का चॉइस किए थे। तो ये है विशेष परिस्थिति। इसी तरह से अगर आपके पास भी कोई विशेष परिस्थिति आते हैं, वैसे भी अब आप लोग समझ गए होंगे इस नोटिस के माध्यम से, तो आप लोग अपने सिविल सर्जन सर को नोटिस दे सकते हो और वहाँ से ट्रांसफ़र वाली बातें कर सकते हो और आप अपने होम डिस्ट्रिक्ट जाकर के ट्रांसफ़र ले सकते हो। तो ये है ट्रांसफ़र का सिस्टम, आपने समझ गया। और इसमें क्या-क्या रूल रेगुलेशन है पूरा देख लिया। और ये 25 अक्टूबर का ये नोटिफिकेशन है, डेट भी देख लीजिए, अभी 25 अक्टूबर 15-20 दिन पहले की नोटिफिकेशन है। तो यही होता है ट्रांसफ़र का नोटिफिकेशन विशेष परिस्थिति में। तो दोस्तों आपने पूरी जानकारी समझ गया, सिविल सर्जन के यहाँ देना होता है और उसके आगे प्रोसेस होता है, आप लोग समझ जाइएगा। जब आप लोग वहाँ अब सिस्टम में आगे हो, अब नौकरी में आगे हो, तो आप लोग खुद ब खुद समझ जाइएगा। मैं कहूँगा जिन कैंडिडेटों ने अभी तक ज्वाइनिंग की हो तो सबसे पहले ज्वाइनिंग कर लो, फर्स्ट पेमेंट उठा लो, कुछ दिन का पेमेंट वेमेंट सारा चीज़ कर लो। उसके बाद अगर आप लोग को नहीं लगेगा अच्छा तो ट्रांसफ़र ले लीजिएगा। ट्रांसफ़र लेने के लिए आप लोग एक बार, अ, रिक्वेस्ट करिएगा। रिक्वेस्ट करने पर क्या नहीं होता है, सब कुछ हो जाता है, क्योंकि सैलरी भी 11,500 में थोड़ा बहुत कम लग रहा है, तो हो सकता है कि दूर में जॉब करने में थोड़ा सा परेशानी हो, इसलिए कुछ दिन जॉब कर लीजिए, उसके बाद आप लोग इस प्रोसेस को अपनाइएगा तो आपके लिए बेटर होगा। वैसे दोस्तों आप लोग को जो अच्छा लगे आप अपने अनुसार से कर सकते हो, बस हम आपको एक सजेस्टेड किए, जो अच्छा लगे उसी तरह से करिएगा। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.